हाँ very good morning six class second semester का हम आज एसएसटी का शुरू कर रहे हैं अपना चैप्टर पंचायती राज political science का आपका सिविक्स का फिफ्थ चैप्टर है। According to the second semester हम लोग ये चैप्टर कर रहे हैं। चैप्टर है आपका फिफ्थ बेटा, उसमें क्या दिया हुआ है? पंचायती राज, यानी कि हम क्या बता रहे हैं कि जिस तरीके से शहर में क्या होता है एमसी होते हैं जो लोग टाउन को, सिटी को देख रेख करते हैं, जो इलेक्शन में खड़े होते हैं, उनको वोट्स जाते हैं, वो लोग जीतते हैं, तो वहाँ पर क्या होते हैं एम होते हैं, म्यूनिसिपल कमेटीज़ जिनको बोली जाती हैं, तो वो लोग वहाँ का रूल देखते हैं। और गाँव में क्या होता है, ग्राम पंचायत होती है, panchayat raj होता है, जहाँ पर पाँच लोग मिलकर, ठीक है, वो लोग जो लोगों द्वारा चुने गए होंगे, पाँच लोग मिलकर अपने गाँव का देख लेखा जोखा जो होगा सारा वो देख रेख करेंगे। तो इस सिस्टम के बारे में हम पढ़ रहे हैं। <coughs> बुक्स अपने पास रखिएगा बेटा पहले। अब क्या है आ, हमारा जो है फर्स्ट चैप्टर फिफ्थ लेसन हम शुरू कर रहे हैं। It's a special day today, everyone rushing to get to the Gram Sabha. Do you know why? Because the Gram Sabha is holding its first meeting after the election of new Gram Panchayat. यानी कि हर कोई ग्राम सभा की तरफ दौड़ा हुआ जा रहा है कि आज पहली मीटिंग होने वाली है, जहाँ पर क्या होगा, आ, कुछ फैसले लिए जाएँगे, कुछ नियम बनाए जाएँगे। The Gram Sabha is a meeting of all adults who live in area covered by a panchayat. This could only one village for a few villages. In could be only one village for a few villages. In some states, as in example above, a village meeting is held for each village. Anyone who is 18 years old or more who has the right to vote is a member of Gram Sabha. यानी ग्राम सभा का क्या है, मेंबर बन सकता है और जो मर्जी चाहे इसको अटेंड कर सकता है। The people of Hardas village are keen to find out their new panchayat leaders were planned for the village. नए panchayat लीडर चुनने के लिए Gram Sabha. The Gram Sabha meeting begins with the panchayat president who is also called a sarpanch. यानी कि जो पंच, जो पाँच लोग होते हैं उनके जो ऊपर का हेड होता है उसको सरपंच बोला जाता है। Presenting a plan on repairing the roads that connects the village to the main highway. After this, the discussion moves to the subject of water and the water shortage. मतलब ये लोग मीटिंग में बता रहे हैं कि वहाँ पर जो सभा उन्होंने स्थापित की है, उन्होंने वो जो सभा लगाई है, वहाँ पर वो कौन-कौन से इश्यूज डिस्कस करने वाले हैं। तो यानी कि पहले क्या है, रोड से रिलेटेड जो है मैटर डिस्कस हो रहा है, फिर पानी की कमी, वाटर शॉर्टेज से रिलेटेड जो है वो मैटर डिस्कस हो रहा है। अब क्या कह रहे हैं, we need to do something more permanent as ground water level seems to be going down every year, we are using more water than is seeping into the ground. वो क्या कह रहे हैं कि हमें पानी बचाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, कि हमें पानी बचाना चाहिए because ground level पर पानी जो है वो बहुत ही कम रह गया है। Another member Anwar then tells everyone that he has seen ways of conserving water and recharging it in a village in Maharashtra. वो कह रहे हैं मैंने पानी बचाने का क्या है एक तरीका देखा है, किस तरीके से जो लोग हैं महाराष्ट्र में पानी को बचाते हैं।
It was called watershed development and he had heard that the government gave money for this work. कि मैंने सुना है कि सरकार इस चीज़ के लिए भी पैसा भी देती है। In his brother's village People had planted trees, constructed check dams and tanks. Everyone thought this was an interesting idea and the Gram Panchayat was asked to find out about it in detail. और ग्राम panchayat को कहा गया कि हम लोग भी ये चीज़ कर सकते हैं जहाँ पर हमें क्या है, हमें भी पता चलेगा और हमें भी फ़ायदा होगा। अब देखिए नीचे बॉक्स में क्या दिया हुआ, what is Gram Sabha? In the meeting of Gram Sabha so far what are the problems that are being discussed and what sort of solutions. यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है आपको जो आपको ढूंढ के लिखना है। अब ये क्या कह रहा है, A villager called Tija begins the meeting by saying the water problem in her das has become very acute. मतलब कि वहाँ पर क्या है, वाटर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा, अ, एक बड़ा इशू बना है। The hand pump has the gone well, मतलब कि वहाँ पर क्या हुआ है, क्यों कम हो गई है, क्योंकि उन्होंने इस चीज़ को, पानी कंजर्वेशन को, अ, बहुत अच्छे से इस चीज़ पर काम किया है। Gone well below the point up to which the ground has been drilled, we hardly get any water in the taps. Women have to go for the Suru River, which is 3 kilometers away, to get water. One of the members suggests piping water from the Suru and making an overhead tank in the village to increase the supply. But the other said that this will be expensive. It's a better way they feel to deepen the hand pumps and cleanse the well. एक कहता है कि जहाँ से हम लोग पानी लेकर आते हैं वहाँ से हम पाइप्स डाल देते हैं तो पानी हमारे घर पर, वो कहते हैं, एक दूसरा कहते हैं कि ये तो बहुत एक्सपेंसिव पड़ेगा। फिर कहता है कि हम जो हमारे गांव में ही हैंड पंप्स हैं जो लगे हुए हैं उन्हीं को नीचे तक खुदाई करते हैं, देखते हैं कितने नीचे तक पानी चला गया है। ठीक है, तो बाकी का जो रह गया बेटा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, because ज़्यादा बड़ी वीडियोस हम शेयर नहीं कर सकते, फिर वो शेयर नहीं होती है। तो जो नेक्स्ट रह गया हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।